हेलो डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे, मस्त होंगे, एग्जाम की प्रिपरेशन बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल सबको थैंक यू, क्योंकि आप सबका प्यार, आप सबका जो एप्रिसिएशन है वही रिस्पॉन्सिबल इस चीज़ के लिए कि मैंने आपके लिए वीडियोस बनाए और यही सारी चीज़ें जो है मोटिवेट करती हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, इसके लिए भी thank you so much. So ये जो आज का वीडियो है ये अगेन बी एड सेमेस्टर 4 के लिए B402 सब्जेक्ट कोड है, school curriculum development unit 2 हम पढ़ रहे हैं, that is curriculum in Indian context and topic है basis of curriculumtransaction। So अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ पे अपलोड होती रहती हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करिएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिर curriculumtransaction होता क्या है। तो curriculumtransaction और curriculum management is a process of planning and organising the curriculum in a particular subject area for different level of education and continuously monitoring it while being implemented. तो सिंपल सा फंडा है कि जो curriculumtransaction है उसे करिकुलम मैनेजमेंट भी बोला जाता है। अब जहाँ कहीं भी मैनेजमेंट होगा तो मैनेजमेंट जो वर्ड है इसका मतलब होता है कि it is a process of working with and through others, यानी लोगों के साथ मिलके एंड लोगों के थ्रू काम करना है ताकि आपने एक जो गोल बनाया, टारगेट बनाया, उसको आप अचीव कर सकें। तो यहाँ पे साफ लिखा भी है कि एक प्रोसेस है जहाँ पे प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग होती है, क्योंकि अगर आप मैनेजमेंट की प्रोसेस पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग मैनेजमेंट का एक फंक्शन है। और यहाँ पे क्या होगा, जब आपने करिकुलम को प्लान कर लिया, ऑर्गेनाइज कर लिया, तो आप कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग भी करते हैं। मॉनिटरिंग का मतलब सेम मैनेजमेंट की थ्योरी के हिसाब से कंट्रोलिंग का फंक्शन होता है, दैट इज़ मॉनिटरिंग, ताकि आप ये भी चेक करेंगे कि सब कुछ प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट हुआ नहीं हुआ, और क्या जो भी आपने टारगेट सेट करे थे, गोल सेट करे थे, क्या वो उस करिकुलम के थ्रू अचीव हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। With changing times, the curriculum should also change to reflect the need and aspirations of the people. अब कई बार ऐसा भी होता है कि curriculumtransaction का मतलब ये माना जाता है कि करिकुलम में चेंजेस करना। अब ऑब्वियसली ये फैक्ट है कि जो प्रेजेंट सिनेरियो है वहाँ पे चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रही हैं, तो ऐसे में करिकुलम को भी चेंज करना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। कभी भी एक यूनिफॉर्म करिकुलम नहीं हो सकता, यानी एक करिकुलम अगर आप सोचें कि हम बनाएँ और पूरे वर्ल्ड में अप्लाई कर दें तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर एक जगह एजुकेशन सिस्टम डिफरेंट है, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल चेंजेस होते रहते हैं कंट्री में, और उनके वहाँ यानी किसी भी कंट्री की अगर हम बात करें तो हर कंट्री का जो, आ, वर्किंग सिस्टम है वो बहुत डिफरेंट है। हर कंट्री में टाइप ऑफ गवर्नमेंट अलग है, हर कंट्री में सोशल वैल्यूज़ का कॉन्सेप्ट अलग है, तो ये सारी चीज़ें करिकुलम को कहीं ना कहीं अफेक्ट करती हैं, इसलिए curriculumtransaction या मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Curriculum content should be based on current information and not on past information that has been proven to be false or outdated and unusable. साथ ही साथ करिकुलम की जो इन्फॉर्मेशन है, करिकुलम की डेवलपमेंटल स्टेज पे चीज़ देखी जाती है कि वो अपडेटेड होनी चाहिए। अगर आप करिकुलम बना रहे हैं और आप कोई ऐसी आउटडेटेड इन्फॉर्मेशन लेके आ रहे हैं जो या तो गलत साबित हो चुकी है पहले या फिर वो आउटडेटेड है जिसका कि अब प्रेजेंट सिनेरियो में कोई यूज़ नहीं है, तो अगेन वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगी। तो एजुकेशनल गोल के हिसाब से भी करिकुलम में चेंजेस या करिकुलम मैनेजमेंट जो है वो होना चाहिए।
There is therefore a need for constantly changing and updating the curriculum content. तो यहाँ पे जो करिकुलम कंटेंट है उसको भी अगर आप रेगुलरली चेंज कर रहे हैं तो वो भी curriculumtransaction का पार्ट है। अब मैनेजमेंट या ट्रांजैक्शन ऑफ करिकुलम में कौन-कौन सी स्टेप्स होती हैं, तो वो यहाँ पे कुछ स्टेप्स हैं, यानी 5 स्टेप्स हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ आती है प्लानिंग। प्लानिंग का मतलब है कि करिकुलम जो है उसमें आप क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करेंगे, क्या आपके गोल हैं एजुकेशन के, किस तरह की एजुकेशन आप इम्पार्ट करना चाहते हैं, किस तरीके से आप करेंगे, लर्नर कैसे इन्फॉर्मेशन एक्सेस करेगा, वो सारी चीज़ें जो है इसका पार्ट है। सो curriculumtransaction या करिकुलम मैनेजमेंट में ऑर्गेनाइजिंग का जो फंक्शन है वो क्या करता है, वो हेल्प करता है जो भी डेवलपमेंट कर रहे हैं उनके लिए या जो एडमिनिस्टर कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं उनके लिए, कि ये चीज़ों को ऑर्गेनाइज करता है सिस्टमेटिक वे में, यानी कि लर्नर हो चाहे टीचर हो चाहे वो लर्निंग टीचिंग प्रोसेस हो, इन सारी चीज़ों को आपस में ऑर्गेनाइज करके रखता है, एक रिलेशनशिप उनके बीच में बिल्ड करता है, so that each and everything can be executed properly, as well as जो भी चेंजेस आप करना चाहते हैं as per your needs, educational system के हिसाब से, या फिर आप कह सकते हैं कि according to the need of nation या कुछ भी, तो वो यहाँ पर इसके थ्रू पॉसिबल हो पाती है। एडमिनिस्ट्रिंग का मतलब अगेन यही चीज़ है, आप एडमिनिस्टर करते हो, सुपरवाइज करते हो, देखते हो चीज़ों को कि हाँ एक एक चीज़ प्रॉपर तरीके से जो इम्प्लीमेंट हो रही है या नहीं हो रही है। गाइडिंग वाली जो स्टेप या फंक्शन है यहाँ पे curriculumtransaction में, वो डायरेक्टिंग से रिलेटेड एक टाइप से, यानी कि जहाँ पर आप डायरेक्शंस इशू करते रहते हो, टाइम टू टाइम बताते रहते हो कि करिकुलम क्या है, इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे, साथ ही साथ जो आउटकम आप चाहते हो, एक्सपेक्टेड आउटकम क्या है, अगर आपको लगता है उसमें कोई वेरिएंस आ रहा है, कोई चेंजेस आ रहे हैं, वेरिएशंस आ रहे हैं, तो आप क्या करते हैं अकॉर्डिंगली इंस्ट्रक्शंस के थ्रू उन चीज़ों को रेक्टिफाई करते हैं। एंड लास्ट में आता है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कंट्रोल करना, कंट्रोलिंग का मतलब होता है कंपेयर करना, यानी कि आपने क्या किया है, आपने अपना जब करिकुलम डिसाइड किया तो उसमें कुछ गोल्स बनाए थे एंड उन गोल्स को आप कंपेयर करते हो विद the actual performance. मान लेते हैं अगर आप एक टारगेट बना के चल रहे हैं कि इस कोर्स को करने के बाद ये टारगेट अचीव होगा, बट अल्टीमेटली वो चीज़ नहीं हो रही है, तो जो भी एंड रिजल्ट है उसके साथ आप कंपेयरिंग करेंगे तब आपको पता चलेगा कि क्या क्या डेविएशंस थे, कि उन, कैसे उनको रेक्टिफाई किया जा सकता है, कैसे चेंजेस करे जा सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस जो है that is controlling, यानी कि in short comparing actual performance with the predetermined objective. So अगर हम बात करें basis of transaction of curriculum की, इन शॉर्ट जो बेसिस है जिसके थ्रू मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम हो रहा है, क्योंकि ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट सेम चीज़ है। सो यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स वही हैं जो कि करिकुलम के डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। तो अगर आपने वो वीडियो देखी है तो वहाँ से भी बहुत सारे पॉइंट्स आप पिक करके यहाँ पे लिख सकते हैं। मैंने कुछ सिलेक्टेड पॉइंट्स यहाँ पे रखे हैं तो आप इनको भी समझ सकते हैं। स्टार्टिंग में चीज़ कि the transaction of curriculum is the commitment of realising the desired objective of education. Curriculumtransaction या मैनेजमेंट जो है वो कमिटमेंट प्रोवाइड करता है एक टाइप से कि आप उन गोल्स को अचीव करना चाहते हैं जो कि एजुकेशन के लिए आपने बनाए हैं। सो यहाँ पे इन शॉर्ट आप ये समझ सकते हैं कि भाई जो मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम है वो क्या अचीव करने में हेल्प करता है, वो हेल्प करता है आपके एजुकेशन के टारगेट्स को अचीव करने में, ऑब्जेक्टिव्स जो भी आपने सेट करे हैं उस कोर्स के पीछे उनको। The objective are based on various consideration and factors which are equally important in planning और deciding the basic structure of curriculum. और ये जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं ये बेस होते हैं, यानी कि ये बेस्ड होते हैं कुछ कंसिडरेशंस पे, कुछ फैक्टर्स पे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं प्लानिंग में या फिर डिसाइडिंग में कि करिकुलम का स्ट्रक्चर जो है वो क्या होगा। कुछ बेसिस हैं जो कि अफेक्ट करते हैं करिकुलम को, फैक्टर अफेक्टिंग करिकुलम्स भी हम कह सकते हैं इनको, उसी को आप माउल्ड करके यहाँ पे लिख सकते हैं अकॉर्डिंगली। तो पहला है social philosophy of the society. तो भाई जो सोशल फिलोसफी है सोसाइटी की, ये भी अफेक्ट करती है करिकुलम के मैनेजमेंट को या करिकुलम को, क्योंकि इसी के थ्रू भी डिसाइड होता है कि एजुकेशन का जो एम है वो अल्टीमेटली क्या होगा। तो philosophy determines the goals of life and education tries to achieve that goal. तो सभी को पता है कि फिलोसफी क्या करती है, लाइफ के गोल बताती है। एजुकेशन हमने, एजुकेशन क्या करती है, उन्हीं गोल्स को अचीव करने के लिए वर्क करती है। और करिकुलम क्यों बनाया जाता है, ताकि वो एजुकेशन के गोल्स को अचीव करे। तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, इंटर रिलेटेड हो जाती हैं। तो मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम क्या इंश्योर करता है कि जो एजुकेशन ने गोल बनाया है वो अचीव हो। तो एक बेस तो ये हो गया। The content of curriculum change to suit the prevalent ideology and social ways of thinking. Curriculum transaction जब हम करें, करिकुलम मैनेजमेंट कर रहे हैं, तो फॉर श्योर करिकुलम में चेंजेस भी करेंगे। और ये चेंजेस जब हम कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, ताकि जो प्रेजेंट आइडियोलॉजीज़ हैं, जो भी सिनेरियो चल रहा हो, ट्रेंड चल रहा हो, उसके हिसाब से करिकुलम में चेंजेस कर सकें। तो that is curriculum transaction with the point of view of social philosophy and society. So अगर हम बात करें करिकुलम और सोसाइटी की, तो करिकुलम और सोसाइटी एक दूसरे से रिलेटेड है, because करिकुलम जो सोसाइटी की नीड्स होती हैं उनको फुलफिल करने में हेल्प करता है। ऐसे अगर हम नेक्स्ट बेसिस की बात करें तो वो है नेशनल नीड्स या फिर स्टेट नीड्स। तो जो हमारा करिकुलम होता है वो लोकल, स्टेट या नेशनल पॉलिटिकल स्टैंडर्ड्स पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि अल्टीमेटली फंड, इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी है या करिकुलम मटेरियल, एग्जामिनेशन सिस्टम या टीचिंग स्टैंडर्ड्स है, उसके लिए भी पूरा सपोर्ट जो होता है वो स्टेट या फिर नेशनल, मतलब नेशन जो है वो प्रोवाइड करता है। तो ये भी कहीं ना कहीं करिकुलम को अफेक्ट करते हैं और करिकुलम मैनेजमेंट में भी अफेक्ट करते हैं। Keeping in mind national और state needs, the management of the curriculum is being done. साथ ही साथ नेशन की नीड क्या है, अगर नेशन कहता है कि भाई हमें over a period of time scientific development ज़्यादा करना है, तो ऑब्वियसली जो करिकुलम है वो रीस्ट्रक्चर किया जाएगा या मैनेज किया जाएगा इस तरीके से कि वहाँ पे साइंटिफिक डेवलपमेंट हो। अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा। मतलब बहुत सारे फैक्टर्स हैं ऐसे जो उसको अफेक्ट करेंगे इस तरीके से, यानी मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम क्या होगा वो इस पर भी डिपेंड करता है कि जो नेशनल या स्टेट नीड्स हैं वो क्या है। उसके अलावा nature of course of study, जो कोर्स है, जो भी कोर्स आप पढ़ा रहे हैं, जिसका भी करिकुलम आपने डिज़ाइन किया, डिसाइड किया, तो वो भी कहीं ना कहीं उसका जो नेचर होता है वो अफेक्ट करता है स्टडी को और मैनेजमेंट को। तो एजुकेशनल कोर्सेज जो हैं वो मैनेजमेंट या ट्रांजैक्शन ऑफ करिकुलम को अफेक्ट करते हैं। टेक्निकल कोर्सेज के केस में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है प्लानर के लिए कि वो बहुत एक्टिव हो, अपडेटेड हो और उसको पता हो कि लेटेस्ट जो ट्रेंड इन टेक्नोलॉजी है वो क्या है, क्योंकि अगर उसको ये पता होगा तभी वो मैनेज कर पाएगा प्रॉपरली, तभी curriculumtransaction होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा, चेंजेस भी नहीं हो पाएंगे अगर आपको पता ही नहीं लेटेस्ट ट्रेंड्स क्या हैं। This will only make the course effective, और इसी के थ्रू जो कोर्स है वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा। उसके अलावा आपका टाइप ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम आता है, ये भी एक बेसिस है curriculumtransaction का।
क्योंकि इसके थ्रू ही आप क्या करते हैं, इवेल्युएट करते हैं या फिर असेस करते हैं कि जो लर्नर है उसकी प्रोग्रेस क्या, उसने क्या सीखा है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बेसिस है जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से आप ट्रांजेक्शन्स करते हैं करिकुलम में या फिर करिकुलम को मैनेज करते हैं। अगर आपको लगता है कि इस करिकुलम में कोई एक डिफरेंट मेथड होना चाहिए इवैल्यूएशन का, तो आप उसको यूज़ करते हैं। या फिर अगर आपको लगेगा कि जो प्रेजेंट या प्रिवेलेंट सिचुएशन या एग्जामिनेशन पैटर्न है उसमें चेंजेस करने चाहिए, तो आप क्या करेंगे अकॉर्डिंग टू दिस, यानी जो करिकुलम का मोड है उसके थ्रू ही करेंगे। जैसे लास्ट ईयर सीबीएसई ने एक्सपेरिमेंट्स करे थे टर्म वन टर्म टू करा के, तो वो भी एक टाइप का एक्सपेरिमेंट था जो कि कोविड से, मतलब कुछ लोग उसे कोविड से रिलेट करते हैं, बट एक्चुअली वो कोविड से पहले का प्लान था, क्योंकि सीबीएसई ने बहुत पहले अराउंड 2018 में एक आर्टिकल पब्लिश किया था जिसमें ऐसा लिखा था कि ये ये उनकी पॉलिसी है, बट लास्ट ईयर उसको इम्प्लीमेंट करने का उनको पता चल गया, फ्लॉज पता चल गया कि प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो उन्होंने इस साल क्या किया, सिर्फ एग्जामिनेशन एक ही बार कराने की बात करी। तो ये types of examination system and curriculum जो ट्रांजेक्शन है वो भी रिलेटेड है कि करिकुलम को मैनेज करने के लिए आप टाइप ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम के ऊपर भी डिपेंड है। अगर टाइप ऑफ एग्जामिनेशन सिस्टम आपको लगता है बेटर है तो obviously you will be going with that. अगर आपको लगता है चेंजेस करने चाहिए तो आप अकॉर्डिंगली उसमें चेंज करेंगे। देन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होती है वो भी इफेक्ट करती है curriculumtransaction को या बेस होती है, बिकॉज गवर्नमेंट के जो सिस्टम्स है आपको पता ही होगा, सोशलिस्टिक होता है, कैपिटलिस्टिक होता है या फिर मिक्स्ड होता है। तो सोशलिस्टिक पैटर्न वाली अगर गवर्नमेंट है तो वो क्या करती है, सोसाइटी के बारे में ज़्यादा सोचती है, सोशल डेवलपमेंट के बारे में ज़्यादा सोचती है। तो वो क्या करेंगे, हमेशा उनका फोकस स्टेट के रिसोर्सेज पे रहेगा एंड सोसाइटी पे रहेगा, यानी कि ओवरऑल सोशल डेवलपमेंट की बात होगी। जबकि कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी जो होती है वो क्या करती है, वो प्रॉफिट मोटिव पे वर्क करती है, कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज़ करती है प्रोडक्शन के लिए। तो उनका एजुकेशन पैटर्न सिस्टम या करिकुलम जो होगा हमेशा प्रॉफिट पे फोकस करेगा, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड पे चलेगा, तो कहीं ना कहीं जो एजुकेशन सिस्टम है उस पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। मिक्स्ड इकोनॉमी दोनों को साथ लेके चलती है, ऐसे हमारी इंडियन इकोनॉमी है वो, तो यहाँ पे जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसके थ्रू भी मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम जो है वो अफेक्ट होगा। उसके अलावा सोशोलॉजिकल बेसिस है, तो हर एक सोसाइटी, हर एक कम्युनिटी, नेशन जो है उसके लिए, उसके लिए सोशल ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करना जो है वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो ऐसे में उनके लिए ऑब्लिगेशन बन जाता है कि प्रॉपर एजुकेशन बच्चों के लिए अरेंज करना। और अब यहाँ पे भी दो पॉइंट ऑफ व्यू से आप चल सकते हैं, वो ये कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको इस तरीके से पढ़ाया जाएगा कि कल्चर एंड सोशल चेंजेस जो भी सोसाइटी में हो रहा है वो उसके लिए वर्क कर पाएँ या सीख पाएँ, और साथ ही साथ अपने कल्चर को प्रिजर्व कर पाएँ और ट्रांसमिट कर पाएँ टू यंग चिल्ड्रन, यानी कि लोगों के पास जो भी अपनी कल्चरल वैल्यूज़ हैं वो अपने से छोटे बच्चों तक भी वो चीज़ पहुंचा पाएँ। तो वो भी अगेन करिकुलम के ट्रांजैक्शंस का या मैनेजमेंट का एक बेस बनता है। उसके अलावा growth and development stage of student, ये भी एक बेस है जिसके बेसिस पे मैनेजमेंट ऑफ करिकुलम होता है। Depending upon the age accordingly क्या होता है, करिकुलम डिसाइड होता है, पढ़ाई क्या करवानी है, किस टाइप का कोर्स होगा, उस कोर्स के कंटेंट्स क्या होंगे, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो इसका पार्ट बनती हैं।
उसके अलावा करिकुलम को अफेक्ट एक और चीज़ करती है जो है recommendation of national commission and committees for education. हमने कंटेम्प्रेरी इंडियन सोसाइटी में इसकी बात करी थी, जहाँ पे हमने कमीशंस की बात करी थी, कमिटीज़ की बात करी थी। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बेस होती हैं जो कि अफेक्ट करते हैं करिकुलम मैनेजमेंट को, क्योंकि करिकुलम डिज़ाइन करते टाइम भी उन सारे फैक्टर्स को कंसिडर किया जाता है और जब ये रिकमेंडेशंस देते हैं तो अगेन उसके बेसिस पे चेंजेस भी जो हैं वो करे जाते हैं करिकुलम में। एंड देन लास्ट में आता है आपका इकोनॉमिक बेस। इकोनॉमिक बेस यानी कि अगेन इकोनॉमी से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड चीज़ है। तो यहाँ पे curriculum content should be such that which is capable of influencing learner to achieve academic goals which will ultimately help in increasing economy, यानी कि नेशन की इकोनॉमी। नेशन की इकोनॉमी रिलेटेड होती है जीडीपी से, जिसे हम कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो यहाँ पे फंडा सिंपल सा है कि एजुकेशन सिस्टम भी ऐसा होना चाहिए कि लर्नर की कैपेबिलिटी इंप्रूव हो, वो अकेडमिक गोल्स तो अचीव करे करे, साथ ही साथ इस तरीके से करे कि इकोनॉमी यानी कि जो नेशन हमारी कंट्री की इकोनॉमी है वो ग्रो कर पाए या बढ़ पाए। या इन शॉर्ट आप ये भी कह सकते हैं कि जब आप करिकुलम को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो उसमें अकॉर्डिंगली आप क्या-क्या चेंजेस कर रहे हैं, तो वो सब कुछ करिकुलम मैनेजमेंट या फिर curriculumtransaction का पार्ट है। तो ये था वीडियो, आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching the video.